बहुत समय से फ्रेंड जिस वीडियो का हम लोग इंतजार कर रहे थे फाइनली वो वीडियो आ चुका है। आज हम लोग Voltas ac का unboxing करने वाले हैं। बिल्कुल लेटेस्ट एसी है, आईएसआर रेटिंग भी आपको लेटेस्ट वाला मिलेगा। चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते हैं।
Voltas का फ्रेंड्स ये बिल्कुल लेटेस्ट एसी है 1.5 टन का, और ये एसी आपका 150 से 155 स्क्वायर फीट का अगर रूम रहेगा इजीली कवर करेगा। देख सकते हैं यहाँ पर लोगो ही हमारा Voltas का टाटा प्रोडक्ट है ये, मतलब एक मेड इन इंडिया ब्रांड है, ठीक है। एंड गाइस आगे हम लोग बात कर रहे थे इसमें क्या क्या चीज़ें आप लोगों को unboxing के द्वारा मिलेगा देखने के लिए, कि आपको कोई चीज़ या अलग से परचेस करना पड़ेगा या नहीं परचेस करना पड़ेगा, वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो के थ्रू बताऊंगा। यहाँ देख सकते हैं प्राइस का अगर हम बात करते हैं तो पचहत्तर हज़ार कुछ प्राइस इसमें बता रहा है। लेटेस्ट है 2023 का, आप देख सकते हैं यहाँ पे तीसरा महीना 2023 यहाँ पर लेटेस्ट ये बता रहा है। और ये पचहत्तर प्राइस इसमें लिखा हुआ है, लेकिन अगर ऑफलाइन लोगे आप इजली कम मिलेगा, ऑनलाइन भी कम मिलेगा। ये आपका एमआरपी दिया हुआ है जो कि आपको कम से कम देखने को मिलेगा। तो देख सकते हैं इंडोर यूनिट हमारा इजीली ओपन हो चुका है। अभी इसको पूरा तरीके से ओपन करेंगे और मैं आप लोगों को दिखाऊंगा किस प्रकार से इंडोर यूनिट का लुक है। बिल्कुल लेटेस्ट ऐसी है, लुक भी काफ़ी बढ़िया कंपनी ने प्रोवाइड किया है और कूलिंग बहुत ही बढ़िया है फ्रेंड्स। मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को, बाकी का जो भी Voltas का एसी आ रहा था उससे तो बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। यहाँ देख सकते हैं तीन वायर है हमारा, जो कि ये मेन पावर का तार है, एक है आपका न्यूट्रल है, फेस है और अर्थ लाइन है, ठीक है। आपको थ्री कोर का वायर आपको पावर में देखने को मिल पाता है। प्लस अगर हम लोग बात करें इंडोर यूनिट में कि बैक साइड है क्या डिज़ाइन क्या लुक रहेगा, तो यहाँ पर सामने में आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से लुक और डिज़ाइन भी प्रोवाइड किया है कंपनी ने। ये प्लेट काफ़ी हेवी प्लेट है, वेटेड प्लेट है, ऐसा नहीं हल्का प्लेट है भाई कि कुछ समय बाद ही वो थोड़ा चपटा वगैरह हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। प्लेट बहुत ही बढ़िया है। यहाँ पर बैक साइड के बारे में बात करेंगे तो इसका ड्रेन लाइनिंग काम बहुत ही सुंदर तरीके से काम किया गया हुआ है और गैपिंग पहले से बहुत ही अच्छा तरीके से बनाया गया है। जिस तरह से Voltas के में कम गैपिंग था पीछे में, अब और भी काम किया है और सॉलिड काम किया है कि लीक जो पानी ड्रॉपिंग का प्रॉब्लम होता है हमारा, वो आपको इस एसी में देखने को नहीं मिल पाएगा। ये काफ़ी कमाल किया कंपनी ने। और लॉकिंग सिस्टम भी मुझे काफ़ी कमाल का लगा, काफ़ी बढ़िया लगा। पहले से लॉकिंग सिस्टम भी अच्छा बनाया है कंपनी ने, मतलब हर एक चीज़ को, माइनर चीज़ को उन्होंने ध्यान दिया है, उसके बाद इस एसी को लॉन्च किया है। बाकी यहाँ पर दो पाइप है हमारे सामने, एक हाफ और क्वार्टर, और देख सकते हैं यहाँ पे दोनों बहुत ही अच्छे तरीके से मतलब सेट किया हुआ है। इसके अंदर अभी नाइट्रोजन फिलअप किया हुआ है, तो कभी भी आप इसका ढक्कन को खोलोगे तो आपको थोड़ा प्रेशर देखने को मिल पाएगा, तो आप टेंशन मत लीजिएगा, ये गैस नहीं है, ये नाइट्रोजन का एक प्रेशर डाला हुआ रहता है, क्योंकि इससे हम लोग चेक कर पाते हैं कि इसमें लीक वगैरह ना हो। ड्रेन पाइप बहुत ही अच्छा पाइप है, लेकिन क्वालिटी के बारे में बात करें तो बाकी के क्वालिटी में उतना ख़ास मुझे नहीं लगा, लेकिन नॉर्मल लगा तो ठीक ठाक है ड्रेन पाइप भी। ये लॉकिंग आपको मैं दिखा रहा हूँ, लॉकिंग भी ठीक ठाक था। इंडोर यूनिट का फ्रंट लुक देख सकते हैं यहाँ पर किस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी बढ़िया है। टाटा प्रोडक्ट यहाँ पर लिखा हुआ है। आईएसआर रेटिंग बिल्कुल लेटेस्ट आपको मिलेगा, फाइव स्टार रेटिंग के साथ आपको देखने को मिलेगा और फाइव इसका आईएसआर रेटिंग है। यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है आईएसआर रेटिंग फाइव, मतलब इलेक्ट्रिसिटी बिल आपको कम से कम भी देखने को मिल पाएगा। तो ये काफ़ी कमाल बना देता है इस एसी को। एक इन्वर्टर एसी है, यहाँ देख सकते हैं Voltas लिखा हुआ है, हंड्रेड परसेंट कॉपर कंडेंसर और hundred percent copper cooling coil के साथ ये एसी आपको देखने को मिल पाएगा।
जो इस एसी को और भी गुड बना देता है। स्टिकर में आपको कौन सा ये मॉडल है, कौन सा सीरियल है, कौन सा गैस लेके ये रन करेगा, ये सारा चीज़ आपको इंक्लूड मिलेगा एक स्टिकर में, जिसे आप देख करके समझ पाओगे। बाकी लुक और डिज़ाइन के मामले में बात करेंगे तो बहुत ही बढ़िया दिया है कंपनी ने, और मिडिल में ही Voltas आपको लिखा हुआ देखने को मिल पाएगा। यहाँ अगर हम बात करें तो यहाँ पर वायरिंग डायग्राम है कि अगर आप वायरिंग में कंफ्यूज हो जाओ या फिर वायरिंग आप सही तरीके से नहीं कर पा रहे हैं तो यहाँ पर आप देख करके ईजिली वायरिंग भी कर पाओगे। तो वायरिंग डायग्राम भी कंपनी ने सामने ही प्रोवाइड किया है। यहाँ देख सकते हैं cooling coil blue film coating का यूज़ किया गया है। देख सकते हैं आप ब्लू टाइप का आपको दिख रहा होगा कूलिंग कॉइल का मतलब कि लुक वगैरह। तो देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से इसमें भी काम किया है कूलिंग कॉइल में। कुछ समय बाद ये गंदा होगा तो भाई इसको सर्विसिंग भी कराना ज़्यादा ज़रूरी होता है कि आपको मेंटेनेंस चाहिए, तो टाइम टू टाइम इसका सर्विसिंग आप कराते रहिएगा तो आपका एसी मेंटेन रहेगा और आपका जो कूलिंग कैपेसिटी होता है वो आपका कम नहीं होगा। बाकी इसका ये अगर स्विंग के बारे में बात करेंगे तो वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों आपको स्विंग इस एसी में देखने को मिलेगा और दोनों बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क भी करता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ वर्टिकल वर्क करेगा अप डाउन अप डाउन, आपका हॉरिजॉन्टल भी बहुत अच्छे तरीके से वर्क करेगा, जो आपका right left right left move करता है, जो आपका हवा का फ्लो को और भी बढ़ाता है। तो इसमें दोनों आपका स्विंग देखने को मिल पाता है। यहाँ पर मिडिल में आपको डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि डिस्प्ले भी काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले है और वायर भी इसमें अच्छा खासा मिला है। देख सकते हैं यहाँ पे कि वायर वगैरह अगर गलती से चूहा काट दिया तो भाई इसको रिपेयर होने के बाद भी वायर आपको अच्छा खासा बड़ा देखने को मिल पाएगा। तो कंपनी ने सारा चीज़ को बहुत अच्छे तरीके से ध्यान दिया है, हर एक चीज़ को नोटिस किया है, तो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। लुक और डिज़ाइन ये भी काफ़ी कमाल का है। जिस तरह से Voltas ac हर बार हमेशा काम करता है तो उस समय भी अभी बहुत ही बढ़िया तरीके से काम किया। यहाँ देख सकते हैं ऊपर के साइड में हमारा फ़िल्टर है। बाकी के एसी जिस तरह से काम कर रहा है सैमसंग और एलजी उसी तरह से इन्होंने भी काम किया है। ऊपर में ही फ़िल्टर रख लिया है कि ईजिली ये फ़िल्टर निकल पाए, साफ़ हो जाए, उसके बाद ईजिली फिटिंग हो जाए। बाकी अगर हम एसी की बात करेंगे तो यहाँ पर एक रिमोट हमें देखने को मिल पाता है, जो कि एक नॉर्मल सा रिमोट है और इसमें फीचर्स काफ़ी बढ़िया बढ़िया हैं। आपको अगर फीचर्स जाना है तो मेरे वीडियो के सेक्शन में जा कर के आप रिमोट का फीचर्स जान सकते हो। यहाँ पर यूज़र मैनुअल दिखता है हमें देखने के लिए। यूज़र मैनुअल में काफ़ी सारा डिटेल आपको एसी के रिगार्डिंग देखने को मिल पाएगा। दो बैटरी है प्लस इसमें एक स्क्रू वगैरह है, जो कि हमें इंस्टॉलेशन के द्वारा इसे यूज़ करना होता है। तो ये सारा चीज़ हमें इंक्लूड मिलता है। अब फ्रेंड्स हम लोग आ चुके हैं अपना फाइनली आउटडोर यूनिट की तरफ। तो आउटडोर यूनिट में आपको क्या-क्या देखने को मिल पाएगा उसे आप ध्यान से समझिएगा, इस वीडियो पे एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। तो बॉक्स हमारा इजीली ओपन हो चुका है। अब चलिए दिखाता हूँ मैं आप लोग को इसका लुक और डिज़ाइन कि आपको Voltas ac का लुक और डिज़ाइन किस प्रकार से देखने को मिल पाएगा वो आपको मैं दिखा देता हूँ। देख सकते हैं हमारा जो आउटडोर यूनिट है आपके सामने है, किस प्रकार का इसका लुक और डिज़ाइन है वो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। दो पाइप आपको देखने को मिला है, एक हाफ का एक क्वार्टर का, और दोनों का फ्लेयर भी बना हुआ है। फ्लेयर मतलब जिसके अंदर जो नट रहता है उसका फ्लेयर का ग्रिप बना हुआ है, जिससे हमारा जो कनेक्शन होगा इंडोर टू आउटडोर यूनिट के पाइप में बहुत ईजिली और बहुत आसान तरीका से हो जाएगा और उसका जो टाइम होता है वो हमारा बच जाएगा।
बाकी जैसे डाइकिन के एसी में क्या हुआ था कि भाई इसमें फ्लेयर बना हुआ नहीं आया था, उसमें समय हमारा ज़्यादा लगा था। यहाँ पर वायर भी देखने को मिलता है तीन मीटर का और तीन तीन मीटर का हमें पाइप भी देखने को मिल मिल पाता है। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं आउटडोर यूनिट का Voltas लिखा हुआ है, टाटा प्रोडक्ट है, एक इन्वर्टर एसी, एक ग्रीन गैस है इसके अंदर, प्लस फाइव स्टार रेटिंग के साथ आपको देखने को मिलता है। ये सारा चीज़ इंक्लूड मिलता है। बस एक नज़र आप देखिएगा, सारा चीज़ आपको समझ में आएगा कि आउटडोर यूनिट में क्या है और क्या नहीं है। तो ये मुझे काफ़ी कमाल का लगा। प्लस इसमें बात करेंगे हम लोग अगर कंडेंसर का, तो भाई हंड्रेड परसेंट कॉपर कंडेंसर का इसमें काम किया हुआ है। यहाँ पर एक स्टिकर है, स्टिकर में क्या बता रहा है कि ये कितने, कौन सा मॉडल है, ये कौन सा सीरियल है, हंड्रेड परसेंट ये कॉपर का काम किया हुआ है, इसमें सारा चीज़ इंक्लूड बताता है। दो बल्ब है हमारे सामने, एक हाफ का एक क्वार्टर का, दोनों बल्ब का मैं आप लोगों को कारण बता देता हूँ। दोनों बल्ब में दोनों पाइप कनेक्शन होगा। बाकी यहाँ पर वायरिंग का भी आपको सिस्टम यहाँ पर बता रहा है कंपनी। तो इंडोर टू आउटडोर यूनिट में जो पाइप होता है वो हमारा बल्ब में इसमें टाइट होगा। उसके बाद एल की खोला जाएगा जिससे हमारा गैस रिलीज़ होगा, ठीक है। यहाँ पर कंडेंसर है हमारा जो कि हंड्रेड परसेंट कॉपर कंडेंसर है और इसमें एक सेंसर भी लगा हुआ आता है जो कि हीटसिंक को सेंस करता है। तो भाई इसमें काफ़ी कमाल कमाल का चीज़ आपको देखने को मिल पाएगा इस आउटडोर यूनिट में, और बहुत बढ़िया तरीके से कंपनी ने डिज़ाइन किया है। और इसे कंडेंसर में लीकेज का संभावना भी मुझे बहुत कम देखने को मिल पाया है। तो एसी बहुत अच्छी तरीके से ये वर्क करता है, इसमें कंप्लेन भी बहुत ज़्यादा कम अभी देखने को मिल पा रहा है। तो ईजिली आप इस एसी की तरफ जा सकते हैं, कोई तरह का इशू नहीं है। अब हम लोग फाइनली आ चुके हैं आउटडोर यूनिट की तरफ। जो गैस आपका स्टोर होता है तो इसको खोलना ही पड़ता है इंस्टॉलेशन के बाद। तो इंस्टॉलेशन के बाद अगर आप गैस को खोलोगे तो उसके बाद आपको पाइप वगैरह में चेकिंग भी करना है कि कहीं जो हमने हमने पाइप को टाइट किया है ऐसा नहीं है कि उसमें लीक हो। तो उसके लिए क्या करना है, गैस थोड़ा सा खोल करके आपको चेक करना है लीकेज वगैरह, ठीक है। वो आपको साबुन का झाग बनाना पड़ेगा, साबुन फेन का, उसके बाद आप इजीली चेक कर सकोगे कि हमारा लीक वगैरह है ही नहीं। अगर लीक रहेगा तो गैस को पूरा नहीं खोलना है, उसको प्रॉपर पहले टाइट कर देना है, उसके बाद आपको गैस को रिलीज़ करना है, ठीक है। तो धीरे धीरे उसी तरीके से हम लोग काम कर रहे थे, थोड़ा थोड़ा गैस खोल करके बढ़िया तरीके से चेक कर लिए हैं। चेक प्रॉपर होने के बाद इजली उसके बाद हम लोग गैस को ओपन किया है, ठीक है। तो इस तरह से आप भी काम करें। अगर कभी आप इंस्टॉलेशन वगैरह करते हो या फिर आपके घर पे इंस्टॉलेशन होता है तो कस्टमर टेक्नीशियन को ये बोले कि आप लीकेज भैया अच्छे से चेक कर लीजिएगा, क्योंकि लीक ना हो तो ही सही होता है। क्योंकि न्यू एसी का मतलब यही है कि भाई हमें प्रॉपर ठंडा मिले। अगर प्रॉपर ठंडा नहीं मिलेगा तो हमें एसी लगाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये कुछ जानकारी, ये कुछ डिटेल मुझे अपने वीडियो के थ्रू बताना था फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, वंदे मातरम, जय हिंद। देख सकते हैं यहाँ पे लुक मैं इंस्टॉल इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों को दिखा रहा हूँ किस प्रकार से इसका लुक और डिज़ाइन आपको देखने को मिल पा रहा है।